अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। पिछले सेशंस में हमने बात की कि दुनिया ने पूरी दुनिया की इंक्लूसिव डेवलपमेंट के लिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स पर एग्री किया और उसके लिए मिलकर पार्टनरशिप में एफर्ट करने की कमिटमेंट की। लेकिन अभी भी दुनिया में बहुत सारे लोग हैं मेरे और आपके इर्द गिर्द, और बाज़ औक़ात हम ख़ुद भी उसमें शामिल हैं, जो कि रिसोर्सेज़ की कमी की वजह से इस अमल में शामिल होने से कासिर हैं और वो स्टिल अंडर डेवलप्ड या डेवलपिंग समझे जाते हैं। इस एक्सक्लूजन की वजह से जब बात आती है लोगों के पॉवर्टी, इनजस्टिस, वायलेंस और इस तरह के इश्यूज़ को टैकल करने की, तो many of the people around the world they are on their own. उनकी अपनी स्ट्रगल्स हैं, उनकी अपनी एफर्ट है जिसके ज़रिए से या तो वो इन चीज़ों को कॉम्बैट कर लेंगे या फिर वो इसी में रहेंगे। इनफैक्ट गवर्नमेंट्स और सोसाइटी ने इन लोगों को निगलेक्ट किया हुआ है। बेशक गवर्नमेंट्स की फॉर्मल कमिटमेंट्स हैं, लेकिन उसके बावजूद वो लोगों तक पहुंचने से कासिर है, जिसकी वजह से बेशुमार लोग जो हैं वो पॉवर्टी, वायलेंस, डिस्क्रिमिनेशन और ऐसी दूसरी मसाइल का, ख़ास तौर पर समाजी मसाइल का शिकार हैं। दूसरी तरफ एक फ्यूजन ऑफ इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़ है जिसने बिल्कुल हमारे रहन सहन का तौर तरीका जो है वो बदल दिया है, हमारे सेलिंग और बाइंग के तरीके बदल दिए हैं, हमारी डिमांड्स और सप्लाई और हमारा टोटल मार्केट का स्ट्रक्चर बदल दिया है। इन टेक्नोलॉजीज़ के इस्तेमाल में ऑफ कोर्स बिजनेसेस सबसे आगे हैं, क्योंकि ये उनका प्रॉफिट मैक्सिमाइज़ करने में हेल्पफुल साबित होती हैं। इन टेक्नोलॉजीज़ के इस्तेमाल से इकनॉमिक डेवलपमेंट तो फॉर श्योर हम हासिल करते हैं और उसके बेशुमार मुज़ाहिरे जो हैं वो डेवलप्ड वर्ल्ड के सूरत में हमें मिलते हैं। लेकिन सोशल एंटरप्रेन्योर्स के लिए इसमें चैलेंज है कि किस तरह से इस इमर्जिंग टेक्नोलॉजी को, जैसे information and communication technologies, ICTs हैं, सोशल मीडिया है, इन्हें किस तरह से इस्तेमाल किया जाए कि इकनॉमिक ग्रोथ तो हो लेकिन उसके साथ साथ सोशल वैल्यू या सोशल इम्पैक्ट भी हो, लोगों के सोशल प्रॉब्लम्स हल हो सकें और ख़ास तौर पर डेवलपिंग वर्ल्ड में जो डिप्राइव्ड कम्युनिटीज़ हैं उनको इस सोसाइटल एंगेजमेंट और सस्टेनेबल डेवलपमेंट प्रोसेस में शामिल किया जा सके।
ये एक ट्रिकी और एक कॉम्प्लेक्स फिनोमेना है। ऐसा नहीं है कि सोशल एंटरप्रेन्योर्स ने इसको टेक्नोलॉजी को ना कर दिया है या उसको इस्तेमाल नहीं किया, उन्होंने इसको वेलकम किया है। लेकिन ये बहुत टेम्पटिंग है कि आप टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से इकोनॉमिक ग्रोथ और प्रॉफिट और अपने बिजनेस को फैला लें, लेकिन उसी टेक्नोलॉजी को ख़ास तौर पर उन कम्युनिटीज़ में जिनके रिसोर्सेज ही नहीं हैं उस टेक्नोलॉजी को अफोर्ड करने के, उसको सीखने के, उसको इस्तेमाल करने के, उन कम्युनिटीज़ के लिए इन टेक्नोलॉजीज़ को कैसे इस्तेमाल किया जाए कि उनके प्रॉब्लम्स हल हो सकें, सोशल वैल्यू ऐड की जा सके और एक ऐसा longer lasting social impact create किया जा सके जिससे सस्टेनेबल डेवलपमेंट में कंट्रीब्यूट हो सके। रिसेंटली कोविड नाइन्टीन ने ख़ास तौर पर इस बात को प्रूव किया है कि टेक्नोलॉजी और डोमेस्टिक रिसोर्सेज को इस्तेमाल करते हुए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल जो है वो एक तरह से इनएविटेबल हो गया है। फॉर एग्ज़ाम्पल, स्कूल्स का जो ग्लोबल एक तरह से क्लोजर हुआ और बच्चे जो हैं वो घरों पर बैठ गए और बहुत सारे बच्चों की एजुकेशन डिसरप्ट हुई क्योंकि उनकी उस टेक्नोलॉजी तक पहुंच नहीं थी जिसके ज़रिए से एडवांस्ड या डेवलप्ड वर्ल्ड जो है वो अपने बच्चों के लिए स्कूल को घर पे ले आई थी। डेवलपिंग कंट्रीज़ में, डिप्राइव्ड कम्युनिटीज़ में, हमारे जैसे मुल्कों में बहुत सारे बच्चों के लिए एक सादा बटन वाला मोबाइल फ़ोन तक अवेलेबल नहीं था जिस पर वो अपना होमवर्क ले सके, हत्ता कि बाज़ औक़ात टीचर्स के पास भी नहीं था। ऐसे में हमारे पास बहुत लिमिटेड नॉलेज है कि सोशल एंटरप्रेन्योर्स जो हैं वो किस तरह से टेक्नोलॉजी को economic as well as social purposes के लिए डेवलप और इस्तेमाल करें और उसको इस्तेमाल करने के दौरान उनको जो चैलेंजेस, जो बैरियर्स आते हैं वो किस तरह से उन्हें हैंडल कर सकते हैं। अगले कुछ सेशंस में हम इस चीज़ को जानने की कोशिश करेंगे। Thank you.